अगर दुनिया के नक्षे को देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि अगर अमेरिका को कोई टक कर दे सकता है तो वो है चीर और इसको लेकर दोनों देशों के बीच तू-तू-मे-मे जारी है उसी का नतीजा है कि एक तरफ चीन है तो दूसरी तरफ अमेरिका इसके साथ ही साथ अमेरिकी थिंकरों की सोच है कि दक्षन एश्या में चीन की ताकत को कम करने के लिए अमेरिका को अपनी ताकत बढ़ानी चाहिए इसी का नतीजा है कि अमेरिका दक्षन एश्या में अपनी धमक को बढ़ा रहा है लेकिन यहाँ पर हम एक दूसरी बात की चर्चा करेंगे हम सबको पता है कि चीन दुनिया को चौकाने में विश्वास रखता है यही कारण है कि जब भी चीन दुनिया के सामने अपनी बात रखता है तो लोग दातों तले उंगली दबा लेते हैं चाहे वो स्पेस का मामला हो या खतरनाग हतियार बनाना हो या किसी तरह का निरमार का मामला हो तो आज हम इसी कड़ी में चीन के द्वारा बनाये गए एक ऐसे ही कारी-गरी के बारे में बता रहे है जी हाँ अब चीन ने दुनिया का सबसे उंचा ब्रिज बना दिया है जिसे नए साल के पहले दिन आम लोगों के लिए खोल दिया गया इस पर गाड़ियां और ट्रेने दोनों एक साथ चलेंगी क्योंकि ये ब्रिज डबल डेकर है इस उचाई वाले पुल का नाम चीन ने रखा है पिंटॉंग ब्रिज इसका में टावर 332 मीटर उचा है यानी करीब 1090 फीट यहाँ पर एक दिल्चस्प बात बताते चले कि इस ब्रिज में प्रमुक रूप से 3 टावर है ये टावर केबल के सहारे एक दूसरे से जुड़े हुए है इसकी कुल लंबाई 2135 मीटर है और ये पिंटॉंग ब्रिज गुई जोव प्रांत में बहने वाली काउडू नदी की घाटी पर बनाए गया है ये पिंटॉंग और लोडियान एक्स्प्रेसवे को भी जोडता है इसके पुल की दोनों तरफ सुरंगे हैं जो एक्स्प्रेसवे को पुल से जोडती है और हाई स्पीड ट्रेन इस ब्रिज पर पिंटॉंग और लोडियान के बीच चलेगी इस हाई स्पीड ट्रेन के चलने से पिंटॉंग और लोडियान के बीच की दूरी धाई घंटे से घट कर एक घंटे रह जाएगी इसी के साथ गुईजो प्रांत में हाई स्पीड ट्रेन की लाए 7000 किलोमीटर हो जाएगी इसके साथ ही साथ ये भी बताते चलें कि गुईजो प्रांत में ब्रिजों का म्यूजियम भी है चीन का गुईजो प्रांत अपने ब्रिजों के लिए जाना जाता है इस प्रांत में 20,000 से जादा ब्रिज है क्योंकि ये पूरा प्रांत ही पहाड़ियों पर बसा है जानकारों की माने तो दुनिया के 100 में से 46 उचे ब्रेज गुई जो में हैं तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि ये चीन की करामात है जो दुनिया को चौकाने में विश्वास रखता है और चौकाता भी है